फटाफट चाबी लेकर आओ जिमी। लाया लाया पापा। हाय इतना लंबा सफ़र, थकन हो गई यार, लेकिन जानवर ए वन आए यार, बस अब उतरने ही वाले हैं। पूरे सफ़र की थकन उतर जाएगी जब मैं अपने जानवरों के साथ बैठूंगा। यहाँ रखी हुई है गाड़ी की चाबी। वो मैं यार सफाई कर रहा था ना, तो मैंने यार वो घास पे गाड़ी खड़ी कर दी थी यार। पापा ना फजूल में गुस्सा करते हैं, अब यही लेके बैठ जाएंगे कि तुम्हें गाड़ी दो तो तुम कहाँ पार कर देते हो। ले आए चाबी, जल्दी से हटाओ इसको। ये कोई जगह है खड़ी करने की? अरे पापा वो धो रहा था ना गाड़ी, तो इसलिए वहीं खड़ी कर दी थी मैंने, सॉरी। क्या यार जिमी क्यों गलती कर देता है यार तू। घुसोगे क्या अंदर? अरे क्या हो गया, आप ऐसे डरते हैं जैसे पता नहीं मैं आपको उड़ा दूंगा। चलो फटाफट रस्सी खोलो अब। हाँ एक काम तो करवाने पहले खोल रहा हूँ रस्सी। शौक होता है ना तुम्हें जानवरों का, तो अब फिर काम भी क्या करो। हाँ कर रहा हूँ कर रहा हूँ पापा, मैं रस्सी खोलूँ। ये ये हेल्प नहीं करेगा क्या हमारी? ये ड्राइवर है, ये नहीं करेगा। उतारो चलो शाबाश। हाँ हाँ वो तो मैं उतार लूँगा, लेकिन मैं वैसे ही बोल रहा हूँ, पैसे दे रहे तो भाई ये हेल्प वगैरह तो कराया करें हमारी। अजीब सीन है भाई, व्यापारों को भी नखरे ही बहुत है भाई। खैर जानवर जो है ना वो पले में, घर के पले में, इसलिए मसला नहीं है, बितकेंगे नहीं। चलो अब तुमने जिस जगह बांधने मुझे बताओ। तुम्हें मैंने कहा था कि इंतज़ाम करना, तुमने इंतज़ाम ही नहीं किया। अरे वैसे भी बारिश होने वाली है, आपने कहा था ना, यहाँ तो फ़ायदा भी नहीं है अगर मैं कोई इंतज़ाम भी कर देता। मैंने सोचा हुआ है वैसे। क्या सोचा हुआ है कि अपने बेडरूम में रखोगे? अरे वो आप मुझ पर छोड़ते हैं, मैं देखें ऐसा सेटअप करूँगा ना, आज के आज करूँगा। वैसे भी कल से बारिश शुरू है ना, मैं आज ऐसा सेटअप कर दूंगा, आप उसकी फिक्र नहीं करें। तुम पे छोड़ दिए ना काम तो हो गए। यहाँ नहीं बनाना वैसे भी, पिछले साल यहाँ पे टीन की छतें लगाई थी, बारिश हुई थी, सारा अंदर टपक रहा था, फ़ायदा नहीं है। मैंने सोची हुई एक जगह, मैं आपको बताऊंगा। हाँ चलो ठीक है, अभी यहाँ पे ज़रा बांध दो इनको सही करके। तुम्हें पता है तगड़े जानवर हैं, ज़रा सा ये सरवर हिलाएंगे सारी कील निकल जाएगी और रस्सी खुल जाएगी। हाँ वो मैं अभी सही से गाड़ता हूँ, वैसे भी धूप में दोपहर में यहाँ बांध देंगे, रात में तो मैं जगह बनाऊंगा ना। और दूसरा सीन ये है कि अगर बारिश हो गई तो फिर यहाँ बांध देंगे नहीं, वो आप मुझ पर छोड़ दें, उसकी फिक्र नहीं करें आप। मैंने एक दिन पहले कहा था, लेकिन नहीं, तुम इतने एक्साइटेड थे जाने के लिए। अब आज के आज ये सेटअप करना और ऊपर से चारा भी लेकर आना है, सही है? तीन दिन का चारा ले आना। हाँ वो मैं देख लूँगा, टेंशन नहीं लें। मैं इसको पेमेंट करके फारिग करता हूँ। अरे भाई इतना लंबा सफ़र, थक गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जानवर अच्छे मिल गए।
हाँ भाई ये लो यार अपने पच्चीस हज़ार रुपये। सिब्बी से यहाँ तक आते आते भाई रेट लग गई यार। वो तो रेट लगती है भाई, लेकिन जानवर तो माशाल्लाह आपको अच्छे मिल गए ना, खुश है ना आप? हाँ हाँ खुश हैं भाई। चलो यार अब चलते बनो, बहुत शुक्रिया यार। Thank you भाईजान। हालत टाइट हो गई यार, सिब्बी से यहाँ तक आए हम, इतने घंटों का सफ़र है, लेकिन जानवर वहीं अच्छे थे यार। मेरे दोस्त ने रेकमेंड किया था मुझे। सही है यार, नस्ली जानवर लेने चाहिए यार, सही बात है, वरना इतना चूना लगता है शहर से लो तो। बेहतरीन कम प्राइस में अच्छे जानवर मिल गए। हाँ जिमी क्या हुआ, एक कील तुमसे अंदर नहीं जा रही?
अरे वो मैंने डाली थी, वो फिर निकल गई ना।
हाँ सही से करो यार, ये खुल जाएंगे फिर जानवर।
अरे नहीं खुलेंगे, आप क्यों फिक्र कर रहे हैं?
अबे यार एक तो गेट नहीं खुलेगा, मैं करीब जाऊंगा तो खुलेगा, ये ऑटोमेटिक सिस्टम बंद करना पड़ेगा मुझे। आ, यार कल रात से हम लोग गए हुए थे, दो बजे निकले हम लोग रात के, अब दोपहर में पहुँचे हैं, लेकिन जानवर अच्छा मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह यार। तीन लाख का एक पड़ा है, छः लाख की जोड़ी मिली है यार, वरना इतने ऊंचे और इतने अच्छे बैल ना यहाँ शहर में तो मिलते ही नहीं भाई। पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह लाख के सीन चल रहा है। अब वहाँ से आने का किराया देखो पच्चीस हज़ार, तो यार सही सीन चल रहा है। वैसे भी बिज़नेस में जो लॉस हुआ है ना अभी, उसका अभी तक सोचा नहीं है कि मैंने क्या करना है। अभी ईद ख़त्म हो जाए तो फिर देखते हैं यार। शोरूम पे जो इंसिडेंट हुआ था ना प्लेन क्रैश का, यार वो इंश्योरेंस कंपनी कवर ही नहीं कर रही है, तो अब सारे पैसे जो हैं वो ख़ुद लगाने पड़ेंगे यार। सीन ऑफ है, और काफ़ी कॉन्ट्रैक्ट भी कैंसिल हो गए हैं कार कंपनीज से, तो अब सोचना पड़ेगा कि क्या करना है। इसलिए मैंने सोचा कि यार इस बार कुर्बानी ज़रा थोड़ा बजट कम करते हैं, लेकिन करनी तो होती है, ज़ाहिर सी बात है। पिछली दफ़ा ज़रा महंगे जानवर लिए थे, हर साल महंगे लेते हैं, इस दफ़ा ज़रा अच्छे जानवर आ गए अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने ये सोचा कि चलो छः लाख का बजट है तो ज़रा अच्छे लेते हैं। दोस्त ने भी बताया था कि सिब्बी से लो जाके, हम डायरेक्ट सिब्बी चले गए यार, ये सही है। कमेंट्स करके बताओ कि भाई तुम लोगों को जानवर कैसे लगे हैं यार, बेहतरीन माल मिल गया, ऐसा शहर में नहीं है। चलो ये काम तो हो गया यार। हाँ, एक तो जिमी को मैंने बोला था एक दिन पहले ही कि बारिश का सीज़न शुरू होने वाला है, तुम लगाओ कुछ, नहीं सेटअप ही नहीं किया, बोला मैं आगे कर लूँगा आगे कर लूँगा, अब पता नहीं क्या करेगा यार ये। खैर यही करेगा, इसको शौक था ना जानवरों का। अब देखे ये, मैं तो चला सोने में आराम करूँ, थक गया हूँ यार कसम से। हाँ जिमी।
नहीं पापा बांध दिए मैंने सही से, बैठ गए अभी तो आराम कर रहे हैं।
हाँ यार इतने लंबे सफ़र से आए, आराम तो करेंगे। अच्छा चारा वगैरह लेकर आ जाओ, भूख लगी होगी उनको। और बाल्टियाँ भी साफ़ करो, पानी वगैरह भरो, चारा बनाओ।
हाँ वो मैं करता हूँ, अभी करता हूँ।
अभी अभी नहीं, अभी करो यार।
हाँ हाँ कर रहा हूँ ना, आप आराम करने जाए ना, इतना लंबा सफ़र है।
हाँ हाँ मैं आराम करने जा रहा हूँ। और हाँ सेटअप भी कर दो भाई, क्या सोचा हुआ तुमने?
अरे वहाँ से मैं मर्सिडीज हटाऊंगा ना, वहाँ खड़ी करेंगे।
अच्छा वहाँ करने का सोचा है तुमने?
हाँ वहाँ मैं सेटअप लगा लूँगा, उसकी आप टेंशन नहीं, गाड़ी हटाता हूँ मैं, सब कुछ करता हूँ। यहाँ अगर टीन की छतें लगाएंगे फ़ायदा क्या है, पानी टपकता है ना।
हाँ ये भी सही कह रहे हो, बारिश का सुना तो है कि भाई बहुत तेज़ होगी। चलो मैं चला सोने, देख लेना सब कुछ।
हाँ जी बाबा मैं देख लूँगा।
देख तो लेगा, इसी का शौक़ होता है जानवरों का। खैर मैंने सोचा था कि इस साल बकरे बकरे ले लेंगे शहर से, लेकिन इसने बोला नहीं नहीं पापा जानवर लेते हैं भाई, बड़े जानवर लेते हैं। फिर मैंने सोचा चलो यार एक साल में एक दफ़ा तो कुर्बानी आती है तो अच्छी तरीके से ही करते हैं। और दोस्त ने बोला था सिब्बी जाओ, तो चलो अच्छा एक्सपीरियंस रहा यार अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ थोड़ी कमर सीधी करें यार, बहुत नींद आ रही है यार। ओ
पापा मजाल है जो कोई मुझे डांटने का मौका छोड़े। खैर यार मैं तो बहुत खुश हूँ, कितने अच्छे बैल आए इस साल हमारे। बहुत लंबा सफ़र था यार, हम लोग तो रात से निकल गए थे, सिब्बी से जानवर लेके आए हैं। अरे दबीर को बुलाऊंगा, देख के ना हिल जाएगा कैसे जानवर लेकर आया हूँ मैं। अभी तो यार इनके लिए चारा लेकर आना है, घर के पले हुए हैं ना इसलिए यार इतने बड़े जानवर भिदक नहीं रहे, क्योंकि यार वहाँ पे गांव में पले हुए हैं ना अच्छे से। इनके लिए चारा लेकर आऊँ, फिर मैंने जगह भी सेटअप करनी है। अरे हाँ मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ मैंने इस साल क्या सोचा, मैं कहाँ पे हम लोग नाइट में बांधेंगे जानवरों को। यार बारिश होने वाली है इसलिए मैंने यहाँ ना वो टीन की छतें जो पिछले साल लगवाई हुई थी ना वो नहीं लगाई मैंने, भाई वो टपकना शुरू हो जाती हैं। मैंने सोचा भाई यहाँ से गाड़ी जो है ना हटाते हैं BAKRA EID तक, और यहाँ पे जो है ना सारा सेटअप करेंगे। यहाँ तो कोई सीन ही नहीं है, बारिश कितनी भी तेज़ होती रहे। तो यहाँ सारा सेटअप बनाऊंगा मैं, यहाँ फुल नाइट में हम बैठेंगे, फुल मज़ा आएगा यार। गाड़ी यहाँ से हटा दूँ, घर वालों को भी बोल दूंगा यहाँ कोई गाड़ी पार्क नहीं करेगा। मेरे ख्याल में ये जगह सही रहेगी ना, कमेंट्स में तुम लोग बताओ ये जगह सही रहेगी। अबे तुम लोग शक्ल देखना मैं ऐसी जगह की क्या कर दूंगा, ऐसा सेटअप करूंगा ना कि तुम लोग देखोगे क्या जिमी तूने क्या सेटअप किया है। अब लेकर आते हैं आज चारा, बहुत भूखे होंगे जानवर। बीच बीच में हम लोगों ने थोड़ा बहुत इनको खिला दिया था, लेकिन यार वो ऐसा सही खिलाया था। अब ज़रा अच्छा सा लेकर आता हूँ शहर से। मुझे अब इतनी थकन हो रही है, लेकिन जानवरों की देखभाल तो मैंने ही करनी है ना, अगर मैं सो गया तो फिर कौन करेगा। इनको लाके जो है ना चारा देता हूँ और फिर जो है ना नहा धो के थोड़ा सा आराम करता हूँ। फिर वैसे भी शाम में उठना और पूरी रात जागना है, मैंने रात का सेटअप भी करना है ना। दबीर को बुलाऊंगा यार, वो हेल्प करेगा मेरी। अब पता नहीं वो भी कहाँ है यार, वो तो मामू क्या उनकी गाय आती है ना, मामू में हिस्सा डालते हैं वो, तो मेरे ख्याल में मामू क्या गया हुआ है वो। तो यार उसको बोलूँगा आ जा यार, एक तू ही तो है यार। उसको ही पड़ी हुई थी कि मुझे भी सिब्बी लेके चल, सिब्बी लेके चल। मैंने पापा को बोला था कि पापा दोस्त भी जाना चाह रहा है, पापा ने बोला कोई दोस्त यार नहीं पालने, जब आएगा तब देख लेंगे जानवर। एक तो पापा दबीर को पसंद भी नहीं करते ना, बोलते हैं यार छोड़ो इससे दोस्ती तोड़ो। अरे भाई कैसे तोड़ते हैं, वैसे कौन दोस्त बना रहा होता है यार, इतना आसान थोड़ी है दोस्त बनाना।
अब क्या करें, एक ही तो लॉयल दोस्त है मेरा, बाकी इतने हरामी हैं, बुरे वक्त में काम ही नहीं आते। दोस्त तो वो हैं जो अच्छे वक्त में काम आए, तभी मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, लेकिन पापा थोड़ी समझेंगे। यार उनको कौन समझाए, मैं थोड़ी तोड़ूंगा दोस्ती। चलो भाई चारा भी ले लिया हमने, अब फटाफट भाई, अरे असर का टाइम हो गया यार। बाल्टियाँ भी जो है ना मैंने साफ़ करनी है, उसमें पानी वानी भरना है, फुल सेटअप करना है यार। बिल्कुल थकन भूल गया मैं, वरना इतनी थकन हो रही है, दिल चाह रहा है कि बस बेड पे जाके ना लेट जाऊँ मैं। लेकिन यार एक्साइटेड हूँ ना यार, जब भी BAKRA EID आती है ना मैं बहुत एक्साइटेड हो जाता हूँ, है ना। तुम लोग भी ऐसे ही एक्साइटेड होते होंगे ना। और पेपर भी चल रहे थे, शुक्र है भाई परसों मेरे पेपर ख़त्म हुए हैं यार फर्स्ट ईयर के, अच्छा हुआ यार, वरना तो यार अगर पेपर चलने होते ना पापा जानवर लाते, बोलते हैं तुम उसमें लगे रहोगे। शुक्र है भाई पेपर ख़त्म हो गए। चलो भाई शुक्र है गाड़ी किसी ने खड़ी नहीं की वहाँ पे, वरना फिर मुझे बोलना पड़ता है यार। गाड़ियाँ वैसे बाहर ही पार्क करते हैं, अंदर तो खड़ी करने की ज़रूरत ही नहीं है यार। चलो भाई अब उतारते हैं यार चारा और बनाते हैं यार इन लोगों के लिए, बाल्टियाँ वगैरह लेकर आऊँ मैं अंदर से। खाओ खाओ मेरे शहजादों, धूप निकलेगी ना तो यहाँ पे इनको बांध दिया करूँगा मैं, वैसे रात में ना ले जाएंगे। अगर बारिश नहीं होगी तो यार मैंने सोचा मैं यहीं रखेंगे, लेकिन भाई महकमा मौसमियात का मैंने देखा है यार, एआरवाई न्यूज़ पे उसमें बता रहे कि भाई लॉस सेंटोस वाले हो जाए तैयार, बड़ी ज़ोरदार बारिश होने वाली है। तो भाई यार रिस्क नहीं ले सकते, जानवर बीमार हो जाएगा, सीधी बात है। अभी वैसे आज तो बारिश नहीं होगी, अभी इनको यहाँ बं-, बंदे रहने देता हूँ, थोड़ी देर सोऊंगा, फिर शाम में उठ के ना सेटअप करता हूँ और फिर जो है ना वहीं बांध दूंगा इनको। लेकिन यार वो फ्लोर ऐसा है ना, वहाँ पे कहीं फिसल ना जाए, पहले मैं देखता हूँ यार, वहाँ पे पानी वानी गिर गया ना जानवर फिसल जाएगा यार। घास पे वैसे सही होता है, लेकिन क्या करें यार, अभी मैं देखता हूँ। तुम लोग ज़रूर बताओ कमेंट्स में कि भाई जानवर कैसा लगा है तुम लोगों को यार, बहुत अच्छे मिल गए हमको, वरना इतने महंगे चल रहे हैं, छः लाख की जोड़ी लेकर आए भाई, कोई छः लाख में ला सकता है ये लॉस सेंटोस में? अरे भाई हम सिब्बी से लेकर आए हैं, पापा के कोई दोस्त तो उन्होंने बताया था। चलो यार मैं ज़रा ये दरवाजे चेक कर लूँ, लॉक है ना, क्योंकि मैं जा रहा हूँ थोड़ी देर सोने, पता चला भाई कोई ऊपर से आगे खोल के ना ले जाए जानवर। वैसे कैमरे तो लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी एहतियात करनी पड़ती है ना यार। और ये ऑटोमेटिक गेट तो ऑफ करूँ मैं, फिर आके बाद में खोल दूंगा।
Okay done, turn off. दिल तो नहीं चाह रहा है कि मैं सोऊं, लेकिन फिर रात में ना मुझे बहुत नींद आएगी। पूरी रात हमने जागना है, नाइट स्टे करना है यार। दिल तो नहीं चाह रहा है, दिल चाह रहा है बैठा रहूँ उनके साथ, लेकिन नहीं यार, रात में जागने के लिए थोड़ा भी सो जाता हूँ, फिर रात में तफरिया करेंगे। आओ मैं तुम लोगों को जगह दिखाता हूँ यार, क्या क्या करना है मैंने सोचा हुआ है। ये लाइट तो यार बिल्कुल ही हल्की सी है, लाइटें लगानी पड़ेंगी, या मैं सोच रहा हूँ कि सोफ़े लगा दें, है ना, अंदर सोफ़े पड़े हुए हैं, सोफ़े या फिर पलंग रखें। तुम लोग बताओ क्या करें, तुम लोग जो कमेंट्स में बताओगे वही करूँगा फिर मैं। यार यहाँ जो है ना जानवर हो जाएंगे, चारा भी इधर आ गया सब कुछ, और यहाँ सोफ़े रखें या पलंग रखें, क्या देखते हैं यार। दबीर आएगा ना उससे पूछूंगा, बल्कि दबीर को मैसेज भी करना पड़ेगा मुझे। हाँ सही है, ये देखो ऊपर भी जगह है हमारे पास, अरे बहुत जगह है यार, फुल ऑन तफरी आने वाली है भाई। मैंने सोचा था बकरे भी ले लेते हैं, लेकिन पापा ने बोला नहीं भाई, बस दो बैल ले लिया काफ़ी है। हाँ मैंने भी बोला चलो ठीक है, ज़्यादा नहीं बोलो, वैसे भी इतनी ज़िद की है मैंने, वरना पापा चक्कर में थे कि बकरे ही लेते हैं खाली इस साल, क्योंकि बिज़नेस में तो तुम लोगों को पता है कितना लॉस हो गया है हमें, और इंश्योरेंस वाले ने ना अपनी दिखा दी, उन्होंने कुछ हमारी हेल्प नहीं की है। ईद ख़त्म हो जाए तो फिर बिज़नेस को भी देखना है यार। चलो यार थोड़ा सा सो के मैं उठूँ, फिर रात का सेटअप करना है। कमेंट में ज़रूर बताना तुम लोग।
The girls with their nails done now. Girls with their.